hey everyone welcome back to my youtube channel twinkling vimy so friends मैं हूँ vimy कैसे हो आप सब लोग आई हो आप सभी लोग बहुत ही अच्छी होंगे so guys आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली इस वीडियो में एक product review so इस brand की जितने भी product है उसके बार में मैंने बहुत जादा तारीश सुनी है और finally आज ये product भी मैंने use कर लिया है तो अगर आप लोग भी इस product की बान में सारी information जानना चाते हैं तो guys please stay with me and watch my video till the end of the video so देर नहीं करते हैं चलते हैं अपने इस product की तरफ so let's start so friends ये है pilgrim की red wine face cream आप देख सकते हो इसकी packing कुछ इस तरीके से है purple color में कुछ इस तरीके से इसकी packing है और जो भी इसकी cost है क्या क्या ingredients इसमें है कैसी use करना है सब कुछ इस box पर mention है सब कुछ इस पर लिखा हुआ है तो आप इसको read करके भी use कैसे करना है सब कर सकते हो तो सबसे पहले मैं आपको इसकी cost बता देती हूँ इसकी cost है रूपीज 550 इसमें कोई discount होगे रहा कुछ भी नहीं है आप देख सकते हो इसका जो price है वो है 550 तो friends इस brand की जितने भी product है वो सभी natural ingredients से बने होते हैं based on Korean formulation अप सभी लोग जानते हो कि जो Korean skin products है वो कितने demand में है actually उनकी skin ही इतनी shine करती है इतना glow करती है कि हर कोई उनकी जैसे skin पाना चाहता है और किसको पसंद नहीं है कि उसकी skin glow करे काफी अच्छी दिखे, shine करे सभी लोगों को पसंद होता है ये सब so friends इस box को मैं open करके दिखाती हूँ तो मैं ये मैंने open कर लिया है और इस आप देख सकते हैं इसको मैं use कर चुकी हूँ जैसे कि मैंने पहले भी बताया है और इस cream का जो color है वो है light pink, I mean baby pink color की cream fragrance बहुत ही अच्छी है guys जैसे मैंने अभी भी आपको बताया कि ये cream मैं पहले use कर चुकी हूँ मतलब पहले नहीं अभी use करना मैंने start किया है क्योंकि मैंने इस brand के जितने भी product के उसके बहुत तारीफ सुनी थी तो guys मैं बताना जाओंगी कि मेरे experience इस cream के साथ कैसे रहा सबसे अच्छी बात जो मुझे संस्क्रीन यूज नहीं करना है विकॉज इसमें already SPF 30 है और जैसे सबसे पहले तो आपके यही जिंजट खितम हो गया क्योंकि हम जब भी कहीं बहार जाते हैं या इवन घर पे भी रहते हैं तो पहले हम moisturizer लगाते हैं उसके बाद ही संस्क्रीन लगाते हैं तो हमारा पहला जो संस्क्रीन लगाने का काम ही इसने खतम कर दिया है क्योंकि इसमें already SPF 30 है सो गाइस दूसरी बाद जो मुझे सबसे अच्छी लगी स्क्रीन की वो यह है कि यह सभी स्क्रीन टाइप के लिए ऐसा नहीं कि कुछ क्रीम होती है कि उससर्फ oily skin के लिए है या फिर dry skin के लिए है या फिर men के लिए women के लिए यह सभी के लिए मत्तब suitable है I mean चाहे men के लो women के लो सभी skin वालों के लिए चाहे जिसकी oily है या dry है तो मुझे यह जो चीज आने बहुत ही अच्छी लगी So guys यह जो cream है आपके skin को तो hydrate करेगी ही साथ ही आपके skin को यह protect करेगी sun से और मैं आपको एक चीज और बता दू इसमें लिखा हुआ है red wine face cream SPF 30 with vitamin C and rose hip oil So guys जो यह vitamin C और rose hip oil इसमें include है तो यह आपके face पे बहुत एक अच्छा सा glow ला देंगे मतलब आपके skin बहुत ना healthy दिखेगी और काफी shine करेगी आपकी skin मतलब काफी चीजे हैं एक ही cream में आपको बहुत सारी चीजे मिल रही है guys So friends इस cream से मैं तो बहुत impressed हुई क्योंकि मेरी skin है dry और जैसे मैं पहले जब मॉश्टराइजर यह cream कोई भी apply करती थी तो मुझे evening में reapply की need होती थी बट जब से मैंने यह cream यूज किया ना सच बता रही हूं guys मुझे evening में apply करने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं हो रही है क्योंकि आपकी skin को यह बहुत ज़्यादा hydrate रखती है आप सच आप यकीन ही करोगे आपको try करोगे ना तब ही आपको पता चलेगा और सच बता हूं I love this product बिकॉज यह आपके face को नो बहुत अच्छा सा glow दे देता है सच बता रही है अभी मैंने सफ काजल और एक अपना lip gloss लगाया हुआ इसके लावा मैंने बस यही क्रीम लगाई है आप देख सकते हैं कुछ भी नहीं है तो guys बहुत अच्छे मेरा experience इस क्रीम के साथ बहुत अच्छा रहा so friends मैंने कुछ लोगों से सुनाता कि जो यह क्रीम है आपके face को I mean आपका जो complexion है उसको गोरा कर देता है फै कर देता है guys जैसा बिल्कुल भी नहीं है इस ब्रहम में बिल्कुल मत रहना यह आपके screen को कोई मतलब आपके face को कोई गोरा नहीं करता but हाँ मैं यह जरूर कहूंगी कि यह आपकी skin को इतनी hydrate रखता है ना कि आपके face पर automatically एक glow आ जाता है मतलब glow तो जरूर आता है इससे मैं जरूर कहूंगी और आपकी जो skin काफी healthy दिखती है तो guys गोरा काले का क्या है but skin glow जरूर करनी चाहिए और healthy जरूर है यह according to me और कुछ लोग होते हैं कि मतलब कहते हैं कि हाँ यह cream गोरा करेगी तो यह वो cream नहीं है जैसे आप सोच रहे हो कि यह cream गोरा करती है क्रिम गोरा नहीं करती है क्रिम सिर्फ आपकी face को hydrate करती है अच्छे से और आपके face पे एक अच्छा glow देती है और आपकी skin बहुत ही जादा healthy दिखती है इस क्रिम को use कैसे करना है वह मैं आप सबको बता देती हूँ तो सबसे पहर है आप अपने अच्छे से सुंदर से face को अच्छे से wash कर लेजिए और उसके बाद आप थोड़ी से cream लेजिए जोड़ी से क्वांटिटी यह नहीं कि बहुत जादा ले ले लिए थोड़ी भी लोग है ना मतलब बहुत ही कम नहीं मतलब अपने face के according उतनी लेना जादा मत लेना और थोड़ी से लेना कि और अगर आपको अपने neck पे apply करना है और अपने face पे apply करना है तो आप वहाँ apply कर और हलकी सी massage के थूमत upward direction में इसको लगाए और अगर आप कहीं बाहर जा रहे हैं तो प्लीज आप 30 मिनट पहले या मतलब आदे गंटे पहले आप इस cream को अपने face पे और neck पे लगा लगा लीजिए अच्छी result के लिए इस cream का मैं आपको यूज करके दिखा देती हूं यह मैंने लिया थोड़ा सा थोड़ी से cream ली और जैसे कि मैंने पहले में फेस पर apply किया हुआ है तो मैं अपने hand पे यूज करके दिखा देती हूं आपको तो guys देखिए बहुत ही अच्छा glow आता है सच मैं मतलब इसके बाद आपको कुछ भी apply करने की ज़रूरत नहीं है ना sun screen ना कुछ आप देखरो यहां वाली side में देखो कुछ नहीं है यहां वाली side में देखरो कैसे shining से आ रही है यह देखो देख रही है guys तो बहुत ही अच्छा मतलब ना instant glow तो देती है यह cream so friends मुझे यह cream बहुत पसंद आई और अगर आप लोग भी सोच रहे हैं अपने skincare routine में कोई product moisturizer या कोई भी face cream add करने की तो मैं आप लोगों से जरूर कहना चाहूंगे कि आप इसे जरूर try करना और अगर आपको मेरी यह video अच्छी लगी हो या किसी भी कार मेरे को आपके एक लाइक सेना बहुत motivation मिलता है so guys please like कर दीजिए मेरी वीडियो को और जो लोग मुझे पहली बार देख रहे हैं या मेरी चैनल पर पहली बार आया है तो please मेरे चैनल को subscribe कर दीजिए so मिलते हैं ऐसी एक helpful वीडियो के साथ और जैसे कि मैं हमेशा कहती हूं आ आप सभी लोग अपना ध्यान रखें धन्यवाद